Very welcome to JE CLASSES Meerut परिवार। हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम है प्रीति परिहार और आप हमारे साथ पढ़ रहे हैं फंडामेंटल्स ऑफ electrical इंजीनियरिंग। आज के लेक्चर में हम नेक्स्ट यूनिट मतलब कि यूनिट नंबर फोर को स्टार्ट करेंगे। यूनिट नंबर फोर है हमारी electrical मशीन्स। इस यूनिट में हम क्या करेंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट electrical मशीन्स हैं, जैसे डीसी मशीन है और एसी मशीन है। एसी मशीन में इंडक्शन मोटर है, three phase induction motor, single phase induction motor और सिंक्रोनस जनरेटर। इसको हम क्या करेंगे इस लेक्चर में, इस यूनिट में स्टडी करेंगे। तो आज का जो लेक्चर है उसमें हम electrical मशीन की कौन सी मशीन स्टार्ट करेंगे, डीसी मशीन्स। तो जो आज का हमारा टॉपिक है वो क्या है, डीसी मशीन्स। जो हमारी डीसी मशीन है ये हमारी क्या है, ये जो ऑपरेट होगी ये किस पे ऑपरेट होगी, डीसी पे। इसका मतलब इसे अगर हम जो सप्लाई देंगे वो सप्लाई हमारी डीसी होगी, और अगर हमें इससे सप्लाई मिल रही है, आउटपुट मिल रहा है, वो आउटपुट भी हमें कौन सा मिलेगा, डीसी ही मिलेगा। इसलिए हमने इन मशीन्स को क्या कहा है, डीसी मशीन कहा है। डीसी मशीन्स में हमारे दो टाइप आते हैं, एक आते हैं डीसी जनरेटर और एक आते हैं हमारे डीसी मोटर्स। जनरेटर हमारी क्या चीज होती है, कोई भी मशीन अगर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रही है तो वो हमारे जनरेटर होते हैं, या ये भी कह सकते हैं कोई मशीन या कोई डिवाइस अगर mechanical एनर्जी को electrical एनर्जी में चेंज कर रही है तो तब हमारी वो मशीन क्या होती है, जनरेटर्स कहलाते हैं। और अगर वही मशीन या कोई भी अदर मशीन electrical एनर्जी को mechanical एनर्जी में चेंज कर रही है तब जो हमारी मशीन्स होती हैं वो मशीन हमारी क्या होते हैं, मोटर्स होते हैं। चाहे वो डीसी की बात हो रही हो या एसी की बात हो रही हो, किसी भी चीज में हम ये कह सकते हैं। बस मोटर और जनरेटर का ये याद रखना है कि electrical टू mechanical है या mechanical टू electrical है, ठीक है। तो जनरेटर नॉर्मली वैसे भी देखा होगा कि अगर लाइट वगैरह जाती है तो हम क्या करते हैं, जनरेटर का यूज करते हैं। तो जनरेटर में क्या करते हैं, उसकी शाफ्ट को ही तो मूव करते हैं, तो शाफ्ट घुमा के क्या हमें मिल जाती है, electrical एनर्जी। तो इसका मतलब mechanical टू electrical. और मोटर का एग्जाम्पल क्या है, जैसे पानी के पंप वगैरह होते हैं, इसमें हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी देते हैं, सप्लाई देते हैं, और तब वो पानी को किसी एक जगह से दूसरी जगह पर क्या कर सकती है, थ्रो कर सकती है। तो इसने क्या काम करा, इलेक्ट्रिसिटी देने पर कौन सा वर्क करा, mechanical वर्क करा, तो वो हमारी क्या होती है, मोटर। तो ये डिफरेंस होता है जनरेटर में और मोटर में। डीसी अगर इन नेम के आगे लग गया है, डीसी मशीन है, तो इसका मतलब क्या है, हमने जो सप्लाई दी है वो कैसी सप्लाई देंगे मोटर को, डीसी देंगे। और जब जनरेटर से सप्लाई मिलेगी तो हमें कैसी सप्लाई मिलेगी, डीसी मिलेगी। तो ये डिफरेंस बस डीसी और एसी में होता है।
तो सबसे पहले जो हम डीसी मशीन्स का देखेंगे, यहाँ क्या देखेंगे, कंस्ट्रक्शन। चाहे हमारी मोटर हो चाहे जनरेटर हो, कंस्ट्रक्शन मोटर जनरेटर की दोनों की क्या रहती है, सेम रहती है, बस डिफरेंस होता है कि हम उसे इनपुट में क्या दे रहे हैं और आउटपुट में उससे क्या चीज ले रहे हैं। पर जो कंस्ट्रक्शन होगी वो क्या होगी, इसकी सेम ही रहती है डीसी मशीन्स की। तो डीसी मशीन की कंस्ट्रक्शन में मेन मेन दो तीन चीजें हैं जो इसमें मेन होती हैं। क्या है, एक तो हमारा इसमें जो डीसी मशीन का कंस्ट्रक्शन होता है मेन दो चीजों में डिवाइड है। एक हम कह सकते हैं स्टेटर, एक हमारा क्या है स्टेटर, और सेकंड हमारा है रोटर। एक है स्टेटर और सेकंड हमारा क्या है रोटर। नेम ही वैसे तो शो कर रहे हैं कि स्टेटर है और एक क्या है रोटर है। रोटर का रोटेशनल से नाम बना है और स्टेटर का स्टेशनरी से। तो स्टेटर उस पार्ट को कहते हैं, कोई भी मशीन में ये दोनों चीजें जरूर होती हैं, कोई भी अगर electrical मशीन पढ़ रहे हैं ये दोनों चीजें जरूर होंगी, एक स्टेटर और रोटर। जो पार्ट किसी भी मशीन का स्टेशनरी पार्ट होगा वो पार्ट हमारा होता है स्टेटर। स्टेटर हमारा कौन सा पार्ट होता है, स्टेशनरी पार्ट होता है। और जो पार्ट किसी भी मशीन का रोटेटिंग होगा उसे हम क्या कहते हैं, रोटर। तो रोटर क्या है, रोटेटिंग पार्ट, और स्टेटर हमारा क्या है, स्टेटर। स्टेटर हमारा क्या है, स्टेशनरी पार्ट। तो ये तो हमारे सिंपल पार्ट में हो गए, स्टेशनरी पार्ट हो गया स्टेटर और रोटेशनल वाला पार्ट हो गया हमारा रोटर। अब इन स्टेटर और रोटर पे हमारी क्या होती है, वाइंडिंग्स भी होती हैं। इन स्टेटर और रोटर पे हमारी क्या होती है, वाइंडिंग्स होती हैं। जिन वाइंडिंग को, या ये कहें, ये तो हमने कंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग कह दी कि कंस्ट्रक्शन में हमारे दो पार्ट आते हैं, एक स्टेटर आता है एक रोटर आता है। दूसरी हमारी क्या चीज आती है, वाइंडिंग आती है। कोई भी मशीन या मोटर है इसमें हमारी क्या होती है, दो टाइप की वाइंडिंग होती है। अभी तक हमने ट्रांसफार्मर पढ़ा था, उसमें हमारा क्या था, कोई भी रोटेशनल पार्ट नहीं था, सिर्फ हमारा कौन सा पार्ट था, स्टेशनरी पार्ट था। अब हमारे रोटेशनल पार्ट आएंगे इस वाली यूनिट में। वाइंडिंग भी हमारी क्या होती है, टू टाइप की होती है। एक होती है आर्मेचर वाइंडिंग और एक हमारी होती है फील्ड वाइंडिंग। एक हमारी क्या है, आर्मेचर वाइंडिंग, और एक हमारी क्या होती है, फील्ड वाइंडिंग होती है। ठीक है, आर्मेचर वाइंडिंग और फील्ड वाइंडिंग में ये चीज याद रखनी है, जैसे फील्ड नाम दिया है, फील्ड वाइंडिंग दिया है नाम, तो इसका मतलब क्या है, जो फील्ड वाइंडिंग है वो क्या सेटअप करेगी, field, magnetic field. Field winding का क्या काम होता है यहाँ पर, मैग्नेटिक फील्ड का सेटअप करना, कि कोई सर्किट है हमारा, स्टेटर रोटर कोई भी है, उसमें क्या डेवलप करना, किस चीज को बनाए रखना, क्या सेटअप करना, फील्ड को, कौन सा फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड। तो ये काम हमारा किसका होता है, फील्ड वाइंडिंग का होता है। सेकंड जो वाइंडिंग है वो हमारी क्या होती है, आर्मेचर। आर्मेचर वाइंडिंग का क्या काम होता है, current को कैरी करने का।
चाहे वो हम current किसी भी मशीन को दे रहे हैं जैसे मोटर है, चाहे हम उस मशीन से current को क्या कर रहे हैं, ले रहे हैं, चाहे आउटपुट current लें या इनपुट में current दें, इसका काम हमारा क्या होता है, आर्मेचर वाइंडिंग का current को कैरी करना या current को डिलीवर करना, ये काम हमारा होता है आर्मेचर वाइंडिंग का। तो वाइंडिंग के अकॉर्डिंग हम देख लेते हैं कि वाइंडिंग क्या होती है, दो टाइप की होती है, एक आर्मेचर वाइंडिंग होती है, एक फील्ड वाइंडिंग होती है। फील्ड वाइंडिंग का काम फील्ड को सेटअप करना होता है, कोई भी मशीन है, मोटर है, ये वो पार्ट है जो अभी हम आगे कोई भी मशीन मोटर पढ़ेंगे उन सबके लिए क्या है, कॉमन है। तो आर्मेचर वाइंडिंग current को कैरी करने का काम करती है और फील्ड वाइंडिंग हमारा फील्ड को सेटअप करने का काम करती है, जिससे हमारा मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, सेटअप इसमें होता है किसी भी सर्किट में। अब डिपेंड करता है कि हम कौन सी जनरेटर पढ़ रहे हैं, डीसी पढ़ रहे हैं या एसी पढ़ रहे हैं, क्योंकि डीसी और एसी में इन दोनों की जो वाइंडिंग होती है वो डिफरेंट होती है कि कौन से पे हम कौन सी वाइंडिंग करें, स्टेटर पे हम कौन सी वाइंडिंग करें या रोटर पे हम कौन सी वाइंडिंग करें, वो डिपेंड करता है कि हम कंस्ट्रक्शन कौन सी पढ़ रहे हैं। अगर हम डीसी की बात करते हैं तो डीसी पे जो हमारी आर्मेचर वाइंडिंग होती है ये हमेशा किस पे होती है, रोटर पर। डीसी सर्किट की बात करते हैं, मतलब डीसी मशीन्स की बात करें, चाहे मोटर हो जनरेटर हो, उसमें जो आर्मेचर वाइंडिंग होती है वो हमेशा किस पे होती है, रोटर पे, और फील्ड वाइंडिंग हमेशा किस पे होती है, स्टेटर पे, डीसी मशीन्स में। लेकिन यहीं पर ही अगर हम किसकी बात करते हैं, एसी की बात करते हैं, तो एसी के केस में, सिंक्रोनस के केस में ये उल्टा हो जाता है कि जो आर्मेचर वाइंडिंग होती है वो हमारी किस पे होती है, स्टेटर पे, और जो फील्ड वाइंडिंग होती है वो किस पे होती है, रोटर पे। और यही हमारा क्या होता है, अच्छा होता है, एडवांटेज उसी में होती है कि हमारी जो आर्मेचर वाइंडिंग किस पे हो, स्टेटर पे ही हो। ये हम किस में देख लेंगे, आगे एडवांटेज में देख लेंगे। बस मेन यहाँ समझ भी सकते हैं कि क्यों एडवांटेज है, क्योंकि आर्मेचर हमारा क्या करती है, current कैरी करती है, चाहे वो जनरेट होने वाली current है या फिर सप्लाई वाली current है। तो इसकी वैल्यू क्या रहती है, बहुत हाई रहती है। हाई वैल्यू है तो लॉसेस वगैरह भी क्या होते हैं, ज्यादा प्रोड्यूस होते हैं। तो अगर कोई चीज स्टेशनरी पे होगी तो वहां लॉसेस को रिड्यूस करना क्या रहता है, इजी रहता है। इस वजह से हम जो आर्मेचर वाइंडिंग होते हैं वो किस पे करते हैं, स्टेटर पे करना ज्यादा अच्छा होता है। लेकिन अब यहाँ डीसी की बात हो रही है तो डीसी पे हम क्या करते हैं, आर्मेचर वाइंडिंग को किस पे लेते हैं, रोटर पे लेते हैं, और स्टेटर पे कौन सी वाइंडिंग लेते हैं, फील्ड वाइंडिंग। तो ये हो गया हमारा थोड़ा इंट्रोडक्शन जो सभी मोटर्स या मशीन में हमारा क्या आएगा, काम में आएगा। मेन हम किसकी कंस्ट्रक्शन देखते हैं, डीसी की कंस्ट्रक्शन देखते हैं। डीसी के कंस्ट्रक्शन में क्या कहा है, एक स्टेटर होता है, रोटर होता है, वाइंडिंग होता है। तो वो यहाँ पर देखो शो हो जाएगा। ये वाला जो बाहर बाहर का ये पार्ट है, ये जो राउंड सर्कल सा दिख रहा है और ये इसका स्टैंड हो गया, ये हमारा क्या होता है, स्टेटर होता है। ये हमारा क्या होता है, स्टेशनरी पार्ट इसमें यही है, ये जो गोल पार्ट दिख रहा है इसमें और इसके अंदर ऐसे ये पोल्स दिख रहे हैं, अभी दिखा देंगे, ये हमारा क्या होता है, स्टेशनरी पार्ट होता है। तो जो हमारे स्टेशनरी पार्ट होता है स्टेटर, स्टेटर के अंदर कौन कौन से पार्ट यहाँ पर आते हैं, अगर हम स्टेटर की बात करें, स्टेटर में हमारे कौन कौन से पार्ट आते हैं, ये कई योक।
ये जो बाहर वाली स्ट्रक्चर है स्टेटर की, जो सबसे आउटर सरफेस है, आउटर स्ट्रक्चर है, इसे हम क्या कहते हैं, योक कहते हैं। योक हमारा कौन सा हो गया, स्टेटर का आउटर स्ट्रक्चर हो गया। ये हमारा किसका बना होता है, अगर छोटी मशीन्स हैं, छोटी मोटर मशीन्स हैं, तब तो हम इसे कास्ट आयरन का बना देते हैं, अदरवाइज ये हमारा क्या होता है, कास्ट स्टील का बना हुआ होता है, कास्ट या रोल्ड स्टील का हमारा बना हुआ होता है क्या, योक। तो योक होता है, आउटर एरिया होता है स्टेटर का, जो हमारा किसका बना होता है, कास्ट स्टील का या कास्ट आयरन का बना हुआ रहता है। इसके बाद अब ये जो स्टेटर होता है, इस स्टेटर पर ही ये होते हैं पोल। ये जो सीधी स्ट्रक्चर दिख रही है, ये वाली स्ट्रक्चर, ये हमारे क्या है, पोल है, जिसे हम क्या कहते हैं, पोल कोर। तो सेकंड जो इसमें पार्ट होता है वो क्या होता है, पोल कोर होता है। तो अगर कोई कहे योक का क्या काम है, कि योक हमने यहाँ यूज करा है, योक का हमारा क्या काम है, तो हम क्या कर सकते हैं, जो बाहर की कोई भी चीजें हैं उन्हें बाहर की चीजों से अंदर इस स्ट्रक्चर को एक तो बचाने के लिए किसका काम है, ये पोल वगैरह इन सबको क्या करने के लिए, सेफ रखने के लिए किसको यूज करा जाता है, योक का यूज करा जाता है। दूसरी चीज, इन पोल को माउंट करने के लिए, इन पोल को इसमें माउंट करने के लिए या सपोर्ट करने के लिए हमें किसका यूज करते हैं, योक का यूज करते हैं। योक नहीं होगा तो ये पोल हमारे पोल कोर किस पे माउंट करे जाएँगे। तो ये हमारे जो होते हैं इन्हें क्या कहते हैं, पोल भी कहते हैं और क्या भी कह देते हैं, पोल कोर भी कह देते हैं। सिर्फ इतनी वाली स्ट्रक्चर ये हमारी क्या है, पोल कोर। तो खाली पोल लिखा है, इसे क्या भी लिख सकते हैं, पोल कोर लिख सकते हैं। ये इस पे कैसे माउंट रहता है, नट बोल्ट से। कैसे माउंट रहता है, नट बोल्ट से, ठीक है। नेक्स्ट चीज, ये जो पोल के आगे का एरिया है, ये वाला, ये पोल का ये एरिया, ये एरिया कहलाता है पोल शू। क्या होता है ये वाला एरिया, ये होता है पोल शू। इसकी स्ट्रक्चर शू जैसी है ना थोड़ी, तो इस वजह से इसे क्या कहते हैं, पोल शू कहते हैं। अब इनका क्या काम है, एक हो गया पोल कोर और एक हमारा क्या हो गया, पोल शू। पोल शू और पोल कोर दोनों किसके अंदर आते हैं, पोल के अंदर आते हैं, इसलिए खाली इसको क्या भी बोल देते हैं, इस कंप्लीट स्ट्रक्चर को पोल भी कह देते हैं। इस पूरी स्ट्रक्चर को क्या नाम भी दे सकते हैं, खाली पोल नाम भी दे सकते हैं, क्योंकि पोल कोर और पोल शू दोनों एक दूसरे के अंदर आते हैं। ये जो पोल कोर होता है ना, ये पोल के साथ सेम नट वगैरह से क्या होता है, टाइटली माउंट रहता है, बहुत टाइटली बोल्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ये इस पे बोल्टेड रहता है और पोल शू पोल कोर पे क्या रहता है, बोल्ट रहता है। अब इस पोल शू का क्या काम है, पहले तो पोल कोर का क्या काम है। पोल कोर हमारी क्या करती है, फील्ड वाइंडिंग को राउंड करने के लिए, वाउंड करने के लिए काम में आती है। क्या कहा था कि फील्ड वाइंडिंग हमारी किस पे होगी, स्टेटर पे होगी। तो स्टेटर पे फील्ड वाइंडिंग को वाउंड करने के लिए किसका काम होता है, पोल का काम आता है। तो पोल हमारा काम आया फील्ड वाइंडिंग को क्या करने के लिए, वाउंड करने के लिए। देखो ये चार पोल हैं, तो चारों पोल इसमें वाउंड कर दिए। पोल अंदर की तरफ ही है चारों, तो इसे हम क्या कहते हैं, सेलिएंट पोल है। कैसे पोल है इसमें, सेलिएंट पोल है। तो फील्ड वाइंडिंग इसमें क्या कर दी, वाउंड कर दी, तो ये हो गए हमारे पोल।
अब पोल शू का क्या काम है? पोल शू हमारा किस लिए यूज होता है? ताकि ये फील्ड वाइंडिंग को सपोर्ट कर सके। तो पोल शू के दो काम होते हैं। फर्स्ट काम, ये जो पोल कोर पे फील्ड वाइंडिंग वाउंड करिए, इस फील्ड वाइंडिंग को सपोर्ट, अगर ये नहीं होगा तो वाइंडिंग ऐसे नीचे को निकल सकती है ना किसी कंडीशन में, माना किसी कंडीशन में क्या हो सकता है, ये नीचे को आ सकती है, तो इसलिए इस वाइंडिंग को क्या करता है, सपोर्ट देता है, supporting field winding to the core. ठीक है, किसका काम है ये? पोल शू का। सेकंड पोल शू का क्या काम है? देखो अगर ये पोल नहीं होता, ये जो बीच वाला पार्ट है आर्मेचर, अभी इसे आगे समझोगे कि वे कैसे वर्किंग है क्या है, और ये अगर ये बीच वाला पार्ट है इस पे सिर्फ इतना ही हिस्सा रहता ना, ये हिस्सा नहीं होता, तो एयर गैप क्या हो जाता है, ज्यादा हो जाता। मान लो फिर इसे थोड़ा लंबा भी बना देते तब भी एयर गैप इतने हिस्से में तो मिनिमाइज होता, लेकिन इतने हिस्से में एयर गैप क्या होता, ज्यादा होता, तो एयर गैप को रिड्यूस करता है। पोल शू और क्या काम करता है, एयर गैप को रिड्यूस करता है, जिससे रिलक्टेंस की वैल्यू क्या हो जाती है, कम। क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड, ये फील्ड वाइंडिंग किस लिए कहा था, फील्ड वाइंडिंग किस लिए होती है, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करने के लिए, मैग्नेटिक फील्ड को सेटअप करने के लिए। मैग्नेटिक फील्ड में अगर एयर गैप ज्यादा होगा तो रिलक्टेंस क्या होगा, ज्यादा होगा। एयर गैप कम करके हम रिलक्टेंस को क्या कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं। तो सेम पोल शू किस लिए होते हैं, रिलक्टेंस को मिनिमाइज या एयर गैप को कम करने के लिए। तो पोल शू के हमारे दो काम हो गए, फील्ड वाइंडिंग को सपोर्ट करने के लिए और एयर गैप को क्या करने के लिए, कम करने के लिए, जिससे रिलक्टेंस हमारा क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ठीक है, अब ये जो पोल कोर है पोल शू किसके बने हैं, जो पोल कोर और पोल शू है, इस पे देखो फील्ड वाइंडिंग वाउंड हो रखी है ना, फील्ड वाइंडिंग वाउंड हो रखी है, तो इसमें क्या होगा, एक फ्लक्स जनरेट होगा। जब इसमें फ्लक्स जनरेट होगा तो हमने पीछे ये चीज पढ़ी थी कि अगर जहां भी फ्लक्स अगर जनरेट हो रहा है और फ्लक्स तभी जनरेट, मतलब फ्लक्स से जो ईएमएफ होता है वो तभी जनरेट होता है अगर इसकी नेचर क्या हो, चेंजिंग रहता है। तो यहाँ पर हमें पता है क्या हो सकता है कि इनमें क्या भी हो सकता है, एडी और हिस्टेरिसिस लॉस हो सकते हैं। तो इस वजह से जो हम ये पोल कोर या पोल शू बनाते हैं, इसमें दोनों चीज याद रखते हैं कि एक तो सिलिकॉन स्टील का इसे बना लेते हैं जिससे हमारे हिस्टेरिसिस लॉस भी थोड़े क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। सेकेंड चीज, अगर फ्लक्स यहाँ पर चेंज हो रहा है तो फ्लक्स के चेंज होने के कारण इसमें क्या भी हो सकता है, एडी लॉसेज हो सकते हैं, इसलिए इनको हम क्या कर देते हैं, लैमिनेट कर देते हैं। तो यहाँ पर ये जो पोल कोर है, पोल शू है, ये हमारे क्या होते हैं, लैमिनेटेड होते हैं। ठीक है, ये चीज हमें याद रखना है कि जो पोल कोर या पोल शू है वो हमारे क्या रहेंगे, लैमिनेट रहेंगे। ठीक है, क्या रहेंगे, लैमिनेटेड रहेंगे। तो ये हमारी किसकी स्ट्रक्चर हो गई, स्टेटर की। एक और चीज होती है स्टेटर पे हमारा एक और क्या चीज होता है, टर्मिनल बॉक्स। ये भी हमें याद रखना है, स्टेटर पे ही ऊपर को हमारा क्या माउंट रहता है, टर्मिनल बॉक्स रहता है। टर्मिनल बॉक्स वही बॉक्स है जिसमें सारे अंदर से वायर रहते हैं, जिसमें आउटपुट में हम क्या ले लेते हैं, अगर हमें वोल्टेज देनी है या वोल्टेज लेनी है, यहाँ पर एक बॉक्स होता है, यहीं से ही वोल्टेज दी जाती है और यहीं से ही जो वोल्टेज है मतलब current है वो ली जाती है। current दिया भी यहीं से जाता है, current लिया भी यहीं से जाता है। तो जितने वायर्स वगैरह हैं वो सब हमारे किस में रहते हैं, टर्मिनल बॉक्स में ही कनेक्टेड रहते हैं। तो टर्मिनल बॉक्स हमारा किसके ऊपर माउंट रहता है, स्टेटर में ही टर्मिनल बॉक्स हमारा ये माउंट रहता है। अभी जो ओरिजिनल स्ट्रक्चर होते हैं वो भी हम डीसी मशीन्स की दिखा देंगे। तो ये सारे पार्ट तो किसके हो गए, स्टेटर के हो गए। नेक्स्ट स्टेटर से अगला हमारा क्या है, रोटर। नेक्स्ट हमारा क्या है, रोटर। रोटर क्या है, रोटेशनल पार्ट। तो ये जो बीच वाला पार्ट है ना, ये हमारा होता है रोटर। इसे बिल्कुल किसके अंदर होता है ये रोटर वाला पार्ट, स्टेटर के अंदर, लेकिन पोर कोर से हल्के हल्के गैप पे रखते हैं। देखो एयर गैप है, रिलेक्टेंस होगा, पर एयर गैप रखना भी जरूरी है। अगर कोई चीज मूव करेगी तो मूव करने के लिए थोड़ा बहुत गैप होना चाहिए, वरना अगर वो उससे टच होगी तो क्या नहीं करेगी, मूव नहीं करेगी, स्पार्किंग कर सकते हैं, ये सब चीजें हो सकती हैं। तो थोड़ा सा गैप होना चाहिए ताकि वो उसके अंदर फ्रीली मूव कर सके विदाउट फ्रिक्शन। तो यहाँ पर ये वाला जो स्ट्रक्चर है, ये जो राउंड राउंड गोल गोल स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये स्ट्रक्चर क्या होती है, आर्मेचर। तो रोटर में जो एक पार्ट तुम्हारा क्या होता है, आर्मेचर होता है। क्या होता है, आर्मेचर होता है। ये रोटर में ये जो पार्ट होता है, ये इस आर्मेचर में क्या होते हैं, स्लॉट रहते हैं। इस रोटर में भी, रोटर भी बोल देते हैं, इस रोटर में क्या रहते हैं, स्लॉट्स रहते हैं। ये स्लॉट्स ओपन स्लॉट्स भी हो सकते हैं, सेमी भी हो सकते हैं और क्लोज्ड स्लॉट भी हो सकते हैं, ठीक है। पर यहाँ पे तुम्हें ओपन स्लॉट ही क्या कर रखे हैं, शो कर रखे हैं। देखो ये है ना स्लॉट, ये वाले स्लॉट, इनकी बात हो रही है। इन स्लॉट में ये स्लॉट क्यों बनाए गए हैं, ताकि वाइंडिंग करी जा सके। इन स्लॉट में ही अब क्या करी होती है, वाइंडिंग करी हुई होती है, जिसे हम कौन सी वाइंडिंग बोलते हैं, आर्मेचर वाइंडिंग। तो यहाँ पर हमारा क्या होता है, आर्मेचर में ये जो आर्मेचर है इसमें स्लॉट्स होते हैं और इन स्लॉट में हमारी क्या करी जाती है, आर्मेचर वाइंडिंग करी जाती है। जैसे वहां पर क्या करी थी, फील्ड वाइंडिंग। तो अगर वहां पर फील्ड वाइंडिंग पॉइंट नहीं लिखा था तो फील्ड वाइंडिंग पॉइंट भी लिखना, अभी जब स्टेटर में नहीं लिखा था कि फील्ड वाइंडिंग होती है जो कि पोल पर वाउंड रहती है। यहाँ हमारी क्या है, आर्मेचर वाइंडिंग है जो हमारी किस पे रहती है, आर्मेचर पे वाइंड रहती है, वाउंड रहती है। और आर्मेचर के स्लॉट्स होते हैं, इन स्लॉट में वाउंड होगी। जैसे यहाँ पोल पे थी, यहाँ आर्मेचर के ये स्लॉट है, इन स्लॉट में क्या करी जाती है, वाइंडिंग करी जाती है। इस आर्मेचर के ही बीच में क्या रहती है, शाफ्ट रहती है, बीचों बीच रहती है शाफ्ट और उसी के ऊपर होता है आर्मेचर। ये याद रखना, ये जो रोटर है, रोटर हमारा किसके ऊपर माउंट होता है, शाफ्ट के ऊपर। ये शाफ्ट होती है और शाफ्ट के ऊपर रोटर माउंट होता है। रोटर घूम, शाफ्ट मतलब रोटर घूमेगा तो शाफ्ट भी मूव करेगी, इस तरीके से माउंट रहता है। याद रखना, बीच में ये जो पार्ट है, ये पार्ट हमारा क्या है, शाफ्ट है। ये वाला पार्ट क्या है, ये वाला पार्ट हमारा शाफ्ट, ठीक। छोटी मशीन में तो शाफ्ट के ऊपर डायरेक्टली ही रोटर माउंट हो जाता है, लेकिन जब बड़ी मशीन होती है, मतलब ये कहो कि छोटी मशीन के ऊपर अभी ये कम्यूटेटर है, डायरेक्टली इस पे क्या हो जाता है, माउंट हो जाता है। अभी कम्यूटेटर पढ़ाएंगे, पर बड़ी मशीन में शाफ्ट के ऊपर स्पाइडर भी लगा हुआ होता है। बस ये चीज हमें यहाँ ध्यान रखनी है। अब और क्या चीज होती है इसमें, आर्मेचर में ये भी याद रखना, आर्मेचर की जो स्ट्रक्चर होती है ना, दिखा रखे हैं, इसमें छोटे छोटे होल्स भी होते हैं। आर्मेचर की जो पूरी वो स्ट्रक्चर होती है ना, उसमें हल्के हल्के क्या रहते हैं, होल्स भी रहते हैं।
आर्मेचर में भी, क्योंकि यहाँ भी जो फ्लक्स होगा वो क्या होगा, चेंजिंग होगा, और चेंजिंग फ्लक्स की वजह से चेंजिंग ईएमएफ डेवलप होगा। तो यहाँ पर भी हमारे क्या हो सकते हैं, एडी लॉसेज हो सकते हैं या हिस्टेरिसिस लॉस हो सकते हैं। तो एडी और हिस्टेरिसिस लॉसेस के लिए सेम चीज, हिस्टेरिसिस के लिए इसमें भी सिलिकॉन क्या करना पड़ेगा, मिलाना पड़ेगा, सिलिकॉन स्टील की बनानी पड़ेगी। और दूसरी चीज एडी लॉसेस को कम करने के लिए हम ये जो आर्मेचर कोर बनाएंगे, ये जो आर्मेचर कोर है, आर्मेचर कोर हमारी क्या होगी, लैमिनेटेड होगी। तो आर्मेचर कोर हमेशा याद रखना, ये जो आर्मेचर कोर है वो हमारी क्या रहती है, लैमिनेटेड रहती है टू रिड्यूस हिस्टेरिसिस लॉसेस, ठीक है। अब इस आर्मेचर में मतलब ये जो शाफ्ट होती है, इस शाफ्ट के ऊपर क्या रहता है, कम्यूटेटर रहता है। होता क्या है, कम्यूटेटर क्या होता है, वर्किंग में पढ़ोगे थोड़ा सा बता देते हैं कि चाहे डीसी मशीन हो, कोई सी भी मशीन हो, जो उसमें जनरेट होती है वो एसी ही जनरेट होती है। एसी डीसी कोई भी मशीन हो, फैराडेज लॉ लगता है, और फैराडेज लॉ से हमें पता है क्या प्रोड्यूस होगी, एसी ही प्रोड्यूस होगी, क्योंकि फैराडे लॉ क्या है, चेंजिंग फ्लक्स के साथ साथ ईएमएफ प्रोड्यूस होता है। चेंजिंग फ्लक्स कैसे होता है, या तो मैग्नेटिक फील्ड मूव करे या कंडक्टर मूव करे। चाहे कंडक्टर मूव करे, मैग्नेटिक फील्ड मूव करे, तो वो मूव तो पूरे 360 डिग्री ही करती है, जिसकी वजह से प्रोड्यूस हमारी क्या होती है, एसी ही प्रोड्यूस होती है। तो आप क्योंकि एसी ही प्रोड्यूस होगी तो इसलिए हम क्या कहते हैं कि यहाँ क्या होता है, चाहे डीसी मशीन हो एसी मशीन हो, एसी ही प्रोड्यूस होती है। तो एसी मशीन में तो हमें चाहिए ही एसी, लेकिन डीसी मशीन में हमें क्या चाहिए होता है, डीसी चाहिए होती है। तो उस एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, ताकि हमें जो एसी मिल रही है हमें आउटपुट पे क्या मिल जाए, डीसी मिल जाए, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर लगाते हैं कम्यूटेटर। तो ये वाली जो स्ट्रक्चर है जिसमें देखो ये बार बार है, बहुत सारी ये लाइन है, ये वाली स्ट्रक्चर, ये हमारा क्या होता है, कम्यूटेटर होता है। ये हमारा किसका बना होता है, कॉपर का, क्योंकि कम्यूटेटर से ही हमें सप्लाई चेंज करनी है, तो यहाँ पे हमारे लॉसेस क्या होने चाहिए, कम से कम होने चाहिए, एक अच्छा कंडक्टर होना चाहिए। तो इसलिए ये जो कम्यूटेटर है ये हमारा किसका बना हुआ होता है, ये कम्यूटेटर हमारा बना हुआ होता है किसका, कॉपर का। कम्यूटेटर किसका बना होता है, कॉपर। तो नेक्स्ट जो पार्ट होता है और हमारा इसमें क्या होता है, कम्यूटेटर, जो कि हमारा किसका बना होता है, कॉपर का बना हुआ होता है। और इस कम्यूटेटर को हम क्या भी बोलते हैं, यहाँ पर स्प्लिट रिंग भी बोलते हैं। क्या, कम्यूटेटर को, या यहाँ पर इसे क्या भी रहते हैं, स्प्लिट रिंग। स्प्लिट रिंग ये क्या काम करता है, यहाँ पर स्प्लिट रहता है दो पार्ट में। जो कम्यूटेटर है ना, ये दो भागों में बटा हुआ होता है, और इसके बीच में, ये जो दो भाग में बटा हुआ कहा है, इसके बीच में इन दोनों भागों को क्या करते हैं, इंसुलेट करते हैं। माइका से ये दोनों पार्ट कम्यूटेटर आपस में क्या रहता है, इंसुलेट रहता है। इतनी चीज याद रखना, कम्यूटेटर आपस में क्या रहता है, इंसुलेटेड रहता है। किससे, माइका वगैरह से। बना किसका होता है, कॉपर का। इस कम्यूटेटर के ऊपर ही, अब कम्यूटेटर तो हो गया, अब कम्यूटेटर ने सप्लाई चेंज कर दी, लेकिन अब हमें आउटपुट बाहर भी तो लेना है। जो आउटपुट हमें मिलता है वो कहाँ से मिलता है, आर्मेचर से। कहा था आर्मेचर से ही आउटपुट मिलता है या आर्मेचर पे ही इनपुट देते हैं। तो आर्मेचर की current को बाहर लेने के लिए हम क्या लगाते हैं, इस पर ब्रश। तो कम्यूटेटर पे दो या दो से ज्यादा इवन नंबर में क्या लगे रहते हैं, ब्रश। ब्रश की संख्या जो होगी हमेशा इवन होगी, दो चार ऐसे, और हमेशा दो से ज्यादा, दो तो मिनिमम लगाए ही रहते हैं। तो इसमें देखो जैसे चार लगा रखे हैं, चार ब्रश हो गए, तो दो को एक साथ जोड़ते हैं, दो ब्रश को, दो ब्रश को एक साथ जोड़ते हैं, इसीलिए इवन नंबर कहा था। एक पॉजिटिव ब्रश की तरह काम करता है, एक निगेटिव ब्रश की तरह। तो इन दोनों ब्रश को एक साथ जोड़ दिया, इन दो ब्रश को एक साथ जोड़ दिया, और देखो दोनों वायर कहाँ गए बाहर, और उन्हें टर्मिनल बॉक्स में जोड़ दिया। तो फील्ड वाइंडिंग के दोनों वायर भी टर्मिनल बॉक्स में जुड़े रहते हैं, और आर्मेचर में जो हमने ब्रश से वायर लिया है वो भी हमारे क्या रहता है, टर्मिनल बॉक्स में यहाँ पर कनेक्ट रहते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, कम्यूटेटर, या यहाँ पर हो गया कौन सी कम्यूटेटर या स्प्लिट रिंग, या फिर ये हो गया हमारा ब्रशेस। ठीक है, ये ब्रश जो बनते हैं सबसे अच्छे किसके ब्रश रहते हैं, कार्बन के ब्रश रहते हैं। क्या? क्योंकि जो कार्बन होता है इसका जो सरफेस कहेंगे, कार्बन के अगर ब्रश लेंगे तो उसकी सरफेस कैसी रहेगी, स्मूथ रहेगी, जिससे स्पार्किंग वगैरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। सेकंड चीज, कार्बन का जो टेम्परेचर कोफिशिएंट रहता है वो कैसा रहता है, निगेटिव रहता है, जैसे सेमीकंडक्टर का होता है। तो इसी वजह से हम क्या लेते हैं, जो सबसे अच्छे ब्रशेज रहते हैं हमें किसके लेने चाहिए, कार्बन के लेने चाहिए। तो जो ब्रशेज बनते हैं वो किसके बनते हैं, कार्बन के ब्रशेज बनते हैं। कम्यूटेटर किसका हो गया हमारा, कॉपर का, बीच में इंसुलेट रहता है माइका से। ब्रशेस हमारे किसके हो गए, कार्बन के। आर्मेचर कोर हमारी किसकी बनी होती है, सिलिकॉन स्टील की। और जो वाइंडिंग है, वाइंडिंग हमेशा किसकी लेते हैं, कॉपर की। कॉपर की इंसुलेटेड वाइंडिंग यहाँ पर हम लेते हैं, चाहे फील्ड वाइंडिंग हो या हमारी कौन सी वाइंडिंग हो, आर्मेचर वाइंडिंग हो। तो ये हमारी कंप्लीट क्या हो गई, स्ट्रक्चर हो गई किसकी, डीसी मशीन की। तो डीसी मशीन में सबके यूजेस बता दिए। ब्रशेस का क्या काम है, आउटपुट जो हमारी current आ रही है उस current को टर्मिनल बॉक्स तक पहुंचाने के लिए हम किसका यूज करते हैं, ब्रशेस का यूज करते हैं। तो ब्रशेस से एक तरीके से क्या हो रही है, current मिल रही है। और कम्यूटेटर, आर्मेचर कोर, ये सारी चीजें हमने यहाँ पर क्या कर दी हैं, बता दी हैं कि किस किस चीज का क्या क्या काम होता है। ये कंप्लीट स्ट्रक्चर है, देख लो, कंप्लीट स्ट्रक्चर यहाँ पर दिख रही होगी। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, और सारी चीजें यहाँ बता दी, आर्मेचर बता दिया, कम्यूटेटर बता दिया, ब्रश बता दिया, ब्रश गियर भी बोल देते हैं, ब्रशेस भी इसको हम यहाँ पर क्या कह देते हैं, क्या मतलब यहाँ पर हम इसे क्या भी बोल देते हैं, ब्रशेस भी बोल देते हैं। अब देखो ये जो वाइंडिंग है ना, इसकी ये वाइंडिंग कई तरीके से करी जा सकती है, पर तुम्हारे कोर्स में यहाँ हेट्रोपोलर पोल ही होते हैं, तो इसलिए याद रखना है जो फील्ड की वाइंडिंग है ये आपस में सीरीज में जुड़ी रहती है। फील्ड की वाइंडिंग देखो यहाँ से वायर निकला, इस तरीके से जुड़ी, फिर यहाँ से यहाँ गई, फिर खत्म हुआ यहाँ पे, फिर खत्म हुआ यहाँ और वापस चली गई। तो इसका मतलब जो सारे पोल्स हैं आपस में किसमें जुड़े हैं, सीरीज में। किस लिए? ताकि जो यहाँ पर सप्लाई देने पर मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हो। वो कैसे डेवलप हो, यहाँ अगर एन हुआ है तो यहाँ एस हो, फिर यहाँ एन हो और यहाँ फिर से क्या हो, एस हो। तो इस तरीके से हम इसलिए यहाँ पर कौन सी वाइंडिंग करते हैं, फिर सीरीज में वाइंडिंग करते हैं। कैसे, मान लो तुमने यहाँ पे सप्लाई दी फील्ड वाइंडिंग पे, फील्ड वाइंडिंग पे जैसे तुमने सप्लाई दी तो यहाँ से current आया। जब यहाँ पर current आता है तो क्या होगा, ये यहाँ पर वैल्यू जाएगी। तो हमें किसकी वैल्यू निकालनी, जब current से हम किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, फ्लक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो जब यहाँ current से हम फ्लक्स की वैल्यू निकाल देते हैं तो हमें यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड पता लग जाता है। नॉर्थ से साउथ की तरफ वैल्यू चलती है तुम्हारी। तो इस तरीके से हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड बनता है वो ऐसे ही बनता है, यहाँ नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ। इसके समझाने की पूरी एक्सप्लेनेशन होती है, पर तुम्हारे कोर्स में वो इतना नहीं है, तो इसलिए हमने डायरेक्ट डायरेक्ट शॉर्ट में ही बता दिया कि फील्ड वाइंडिंग इस तरीके से करते हैं सीरीज में, जिससे हमारा क्या होता है कि नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ इस तरीके से पोल जनरेट हो जाते हैं। अगर हम वाइंडिंग करें शंट में, तो शंट में वाइंडिंग करने से यहाँ पर क्या होता है कि सारे पोल एक से ही, या तो साउथ साउथ ही बनेंगे या सारे नॉर्थ नॉर्थ ही बनेंगे। तो इसलिए हम वाइंडिंग कैसे करते हैं, सीरीज वाइंडिंग ही करते हैं। तो ये हमारे किसके बारे में हो गया, डीसी मशीन के बारे में हो गया। और डीसी मशीन में मैग्नेटिक सर्किट कैसे स्टैब्लिश होता है उसके बारे में यहाँ पर हमने बात बता दी बिल्कुल शॉर्ट।